हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Vishal Gautam seven eight three पर। आज है 27 अप्रैल 2023 और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ 27 अप्रैल 2023 के डेली Current Affairs के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहने वाली है। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी ऑल पर प्रेस कर लीजिए, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले आप उस वीडियो को देख पाएँ। आज की इस वीडियो की PDF फाइल आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। तो आप पूरा वीडियो को ध्यान से देखिए और वीडियो के लास्ट में मैं आपसे एक क्वेश्चन भी पूछूंगा, उस क्वेश्चन का सही आंसर आपको कमेंट में बताना है। तो चलिए चलते हैं अपने टॉपिक की ओर। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व बौद्धिक संपदा दिवस कब मनाया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 26 अप्रैल। तो हाल ही में विश्व बौद्धिक संपदा दिवस 26 अप्रैल को मनाया गया है। विश्व बौद्धिक संपदा दिवस प्रतिवर्ष 26 अप्रैल को नवाचार और रचनात्मकता को बढ़ावा देने में बौद्धिक संपदा अधिकारों के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य ने राज्य सरकार की नौकरियों में 60% से 77% आरक्षण प्रदान करने के लिए एक विधेयक पारित किया? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए झारखंड। तो झारखंड राज्य ने राज्य सरकार की नौकरियों में 60% से 77% आरक्षण प्रदान करने के लिए एक विधेयक पारित किया है। झारखंड के राज्यपाल ने हाल ही में इस विधेयक को समीक्षा का निर्देश देते हुए सरकार को लौटा दिया। अब झारखंड जो राज्य है, इसकी स्थापना 15 नवंबर 2000 को हुई थी। झारखंड की राजधानी रांची है। मुख्यमंत्री हैं हेमंत सोरेन और राज्यपाल हैं सीपी राधाकृष्णन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पाकिस्तानी कनाडाई पत्रकार तारिक फतेह का निधन कितने वर्ष की उम्र में हो गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 73 वर्ष। आप इमेज में भी देख सकते हैं, ये थे पाकिस्तानी कनाडाई पत्रकार तारिक फतेह, इन्हीं का 73 वर्ष की आयु में निधन हो गया। पाकिस्तानी कनाडाई पत्रकार तारिक फतेह का कैंसर के कारण 73 वर्ष की आयु में निधन हो गया। वह उन्नीस सौ सतासी में पाकिस्तान से कनाडा आ गए थे। उन्होंने एक राजनीतिक कार्यकर्ता, पत्रकार और टेलीविज़न होस्ट के रूप में काम किया।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूडान में फंसे नागरिकों को निकालने के लिए भारत ने कौन सा ऑपरेशन शुरू किया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ऑपरेशन कावेरी। तो सूडान में फंसे नागरिकों को निकालने के लिए भारत ने ऑपरेशन कावेरी शुरू किया है। भारत ने सूडान में फंसे अपने नागरिकों को निकालने के लिए ऑपरेशन कावेरी नाम से एक बचाव अभियान शुरू किया है। सूडान में बचाव कार्यों का नाम ऑपरेशन कावेरी यूक्रेन में चलाई गई ऑपरेशन गंगा की तर्ज पर ही रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कहाँ 900 फीट पर दुनिया के दूसरे सबसे गहरे ब्लू होल का खुलासा किया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, मैक्सिको। तो हाल ही में मैक्सिको देश में 900 फीट पर दुनिया के दूसरे सबसे गहरे ब्लू होल का खुलासा किया गया है। मैक्सिको के युकाटन प्रायद्वीप के तट पर दुनिया का दूसरा सबसे गहरा ब्लू होल पाया गया है। वैज्ञानिकों की टीम ने हाल ही में इसकी खोज की है और इसकी गहराई 900 फीट तक बताई है। वैज्ञानिकों के मुताबिक यह ब्लू होल करीब एक लाख सैंतालीस हज़ार वर्ग मीटर में फैला हुआ है। अब मैक्सिको जो देश है वो उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में स्थित है। मैक्सिको की राजधानी मैक्सिको सिटी है। मैक्सिको की मुद्रा है मैक्सिकन पेसो और मैक्सिको देश के राष्ट्रपति हैं Andres Manuel Lopez Obrador. Next question है, हाल ही में माणा को पहला भारतीय गांव घोषित किया गया है, यह किस राज्य में स्थित है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, उत्तराखंड। तो हाल ही में माणा को पहला भारतीय गांव घोषित किया गया है और यह उत्तराखंड राज्य में स्थित है। बद्रीनाथ से तीन किलोमीटर दूर बसा माणा जिले का आखिरी गांव कहा जाता था, अब देश का पहला गांव बन गया है। सीमा सड़क संगठन की ओर से सीमांत गांव माणा के प्रवेश द्वार पर देश के अंतिम गांव के स्थान पर पहले गांव का साइन बोर्ड लगा दिया गया है। अब जानते हैं उत्तराखंड राज्य के बारे में। उत्तराखंड राज्य की स्थापना 9 नवंबर 2000 को हुई थी। उत्तराखंड राज्य की दो राजधानियां हैं, देहरादून है वो सर्दियों के लिए है और गैरसैंण है गर्मियों के लिए। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री हैं पुष्कर सिंह धामी और राज्यपाल हैं गुरमीत सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व सैन्य व्यय 2022 में रुझानों पर एस I P R I की रिपोर्ट में भारत का स्थान क्या रहा है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, चौथा। तो विश्व सैन्य व्यय 2022 में रुझानों पर एस I P R I की रिपोर्ट में भारत का स्थान चौथा रहा है।
Stockholm International Peace Research Institute RT प्रकाशित विश्व सैन्य व्यय जो कुल विश्व का छप्पन प्रतिशत हिस्सा है। रिपोर्ट 2022 में तीन सबसे बड़े खर्चकर्ता संयुक्त राज्य अमेरिका, चीन और रूस हैं। अमेरिका अब तक दुनिया का सबसे बड़ा सैन्य खर्च करने वाला देश बना हुआ है। भारत का इक्यासी दशमलव चार बिलियन डॉलर का खर्च दुनिया में चौथा सबसे बड़ा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य के माना मदुरई मिट्टी के बर्तनों को जीआई टैग मिला है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, तमिलनाडु। तो तमिलनाडु राज्य के माना मदुरई मिट्टी के बर्तनों को जीआई टैग मिला है। माना मदुरई मिट्टी के बर्तन तमिलनाडु के मिट्टी के बर्तनों का एक पारंपरिक रूप है जिसे भौगोलिक संकेत टैग मिला है। अब तमिलनाडु जो राज्य है इसकी स्थापना सत्रह सौ तिहत्तर में हुई थी। तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई है। मुख्यमंत्री हैं एम के स्टालिन और राज्यपाल हैं R N Ravi. Next question है, ऑस्ट्रेलियाई सरकार ने किसे सर्वोच्च नागरिक सम्मान से नवाजा है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, रतन टाटा। आप इमेज में भी देख सकते हैं, ये हैं रतन टाटा। इन्हीं को ऑस्ट्रेलियाई सरकार ने सर्वोच्च नागरिक सम्मान से नवाजा है। देश के दिग्गज उद्योगपति और टाटा सन्स के मालिक रतन टाटा के नाम एक और उपलब्धि जुड़ गई है। ऑस्ट्रेलियाई सरकार ने उन्हें सर्वोच्च नागरिक सम्मान से नवाजा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उद्योग और आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग ने किसे सचिव के रूप में नियुक्त किया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, राजेश कुमार। आप इमेज में भी देख सकते हैं, ये हैं राजेश कुमार और इन्हीं को उद्योग और आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग ने सचिव के रूप में नियुक्त किया है। वरिष्ठ आईएएस अधिकारी राजेश कुमार सिंह ने 25 अप्रैल को उद्योग और आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग में सचिव का पदभार ग्रहण किया। सिंह ने अनुराग जैन का स्थान लिया है, जिन्हें सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय में सचिव नियुक्त किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय मंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने किस राज्य में नौवहन मंत्रालय की प्रौद्योगिकी शाखा का उद्घाटन किया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, तमिलनाडु। तो केंद्रीय मंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने तमिलनाडु राज्य में नौवहन मंत्रालय की प्रौद्योगिकी शाखा का उद्घाटन किया है।
केंद्रीय पत्तन पोत परिवहन और जलमार्ग मंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान मद्रास के डिस्कवरी परिसर में बंदरगाहों, जलमार्गों और तटों के लिए राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी केंद्र का उद्घाटन किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत और किस देश के तटरक्षक बल नई दिल्ली में उच्च स्तरीय बैठक करेंगे? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, दक्षिण कोरिया। तो हाल ही में भारत और दक्षिण कोरिया देश के तटरक्षक बल नई दिल्ली में उच्च स्तरीय बैठक करेंगे। अब दक्षिण कोरिया जो देश है वो एशिया महाद्वीप में स्थित है। दक्षिण कोरिया की राजधानी सोल है। दक्षिण कोरिया की मुद्रा है दक्षिण कोरियाई वॉन और दक्षिण कोरिया के प्रधानमंत्री हैं हान डक सू। अब कल के वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था, जियो सिनेमा ने किस भारतीय क्रिकेटर को ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर था ऑप्शन सी रोहित शर्मा। तो जियो सिनेमा ने भारतीय क्रिकेटर रोहित शर्मा को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन है, किस देश के क्रिकेट ग्राउंड में सचिन तेंदुलकर और ब्रायन लारा सम्मानित किए गए हैं? इस क्वेश्चन का सही आंसर आपको कमेंट में बताना है। अगर आपको ये वीडियो आज की हेल्पफुल लगी हो तो आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास ज़रूर शेयर करना और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो चलिए चलते हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।